कोई एब्सेंट हुआ तो?
क्लास रिकॉर्डिंग भेज दो।
Fees collection?
Automatic.
Marketing कैसे करेंगे?
Teachmint वेबसाइट बना के देगा ना?
Teachmint.
अब पूरे इंडिया को मैथ्स पढ़ाओ सर। चाहे जैसी भी जरूरत हो, Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का नंबर वन टीचिंग ऐप।
सब्सक्राइब कीजिए Examsadda2.0 को और बेल आइकन को प्रेस करिए सभी लेटेस्ट वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए।
हैं आप लोग? I hope सभी ठीक होंगे। मैंने आप लोगों को बहुत पहले बताया था कि आप लोगों को अपनी परीक्षाओं की जो तैयारियां हैं वो प्रतियोगी परीक्षाओं की तरह करनी होगी, ठीक है। और यहाँ पर इस न्यूज़ का आप लोगों को टाइटल भी दिख रहा होगा सामने कि परीक्षा की जो तैयारियां हैं वो आपको प्रतियोगी परीक्षाओं की तरह करनी होगी। देख लेते हैं इस न्यूज़ में क्या-क्या बातें बताई गई हैं। स्नातक और स्नातकोत्तर में एक विषय एक प्रश्न पत्र बहुविकल्पी होगा। शिक्षकों और विद्यार्थियों को करनी होगी मेहनत। यहाँ पर ये छोटा सा बॉक्स दिया गया है, रोहिलखंड विश्वविद्यालय की तरफ से ये न्यूज़ आ रही है। अब तक मात्र पाँच प्रश्न ही पूछे जाते थे बहुविकल्पीय। व्यक्तिगत फॉर्म भरने वाले छात्रों को भी होगी परेशानी। लेकिन अब यहाँ पर जितने भी आपके क्वेश्चंस जितने भी आपके क्वेश्चंस होने वाले हैं वो सारे ही बहुविकल्पीय होंगे। और आपके अगर एक विषय के चार या तीन पेपर होते थे तो उनका एक ही पेपर करवाया जाएगा। तो देख लेते हैं क्या-क्या बातें यहाँ पर बताई गई हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि यूपी बोर्ड की दसवीं दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं को लेकर शासन, शासन ने निर्णय ले लिया है, लेकिन अभी स्नातक और स्नातकोत्तर परीक्षाओं को लेकर असमंजस की स्थिति अभी तक बनी हुई है। अभी तक जो तैयारी चल रही है उसमें साफ है कि अंतिम वर्ष की परीक्षाओं का आयोजन किया जाएगा। अंतिम वर्ष की परीक्षाओं में एक विषय का एक प्रश्न पत्र बहुविकल्पीय तैयार किया जाएगा। यदि बहुविकल्पीय प्रश्न पत्र तैयार किए गए तो एक तरफ शिक्षकों को प्रश्न पत्र तैयार करने तो दूसरी तरफ छात्रों को उससे हल करने में काफ़ी मेहनत करनी होगी। इस तरह परीक्षा की प्रति-, परीक्षा की जो तैयारी है आप लोगों को प्रतियोगी परीक्षाओं की तरह करनी पड़ सकती है। यहाँ पर आप लोगों को ये छोटा सा बॉक्स दिख रहा होगा जिसमें कि बताया जा रहा है कोरोना की वजह से पढ़ाई भी नहीं हो पाई थी, पढ़ाई में पढ़ाई न होने की वजह से भी बहुत ज़्यादा दिक्कत बढ़ी हुई है। इस वर्ष छात्रों के सामने बहुत सारी दिक्कतें हैं। सबसे पहली दिक्कत तो यही है कि अभी तक कंफर्म नहीं हो पाया है कि एग्ज़ाम होंगे या फिर प्रमोशन होंगे। और दूसरी चीज़ सबसे बड़ी दिक्कत, और इससे बड़ी दिक्कत ये भी है कि आप छात्रों जो परीक्षा है वो बहुविकल्पीय करवाई जाएगी। मेरे पास काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स भी आ रहे हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स मुझसे पर्सनली डीएम कर रहे हैं, Instagram के ऊपर पूछ रहे हैं कि सर इस बार जो बहुविकल्पीय परीक्षा करवाई जाएगी उसका कैसे तैयारी करें या फिर क्या क्वेश्चन बैंक होने वाली है, सारे सब्जेक्ट्स के एक पेपर होगा, तो बहुत सारी दिक्कतें यहाँ पर दिक्कतों का सामना छात्रों को करना पड़ सकता है। इस वर्ष छात्रों के सामने एक और दिक्कत है क्योंकि कोरोना की वजह से उनकी पढ़ाई नहीं हो पाई है सही से। भौतिक कक्षाओं का जो संचालन है कुछ दिन हुआ और ऑनलाइन कक्षाओं में कई महाविद्यालयों के शिक्षकों द्वारा पढ़ाई ही पूरी नहीं कराई गई थी। कई छात्र तो ऑनलाइन कक्षाओं में शामिल ही नहीं हो पाए थे। ऐसे में उन्हें परीक्षा के दौरान अधिक तैयारी करनी होगी। तैयार न होने पर छात्र के परिणाम पर भी असर पड़ सकता है, उनका प्रतिशत भी कम हो हो जाएगा। हालांकि शिक्षक ऑनलाइन क्लास में पाठ्यक्रम पूरे होने का दावा कर रहे हैं, लेकिन विद्यार्थियों की तैयारी कितनी है ये बाद में पता चल पाएगा। रोहिलखंड विश्वविद्यालय ने अभी तक स्नातक और परास्नातक परीक्षाओं में जो प्रश्न पत्र तैयार किए जाते थे उनमें अधिकतम पाँच प्रश्न बहुविकल्पी होते थे। उसके बाद अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय और विस्तृत प्रश्न पूछे जाते थे। इस तरह से प्रश्न पत्र विश्वविद्यालय परिसर में संबद्ध महाविद्यालयों जुड़े शिक्षक प्रत्येक वर्ष तैयार करते थे। ठीक है, पहले एक विषय के दो या तीन अलग अलग प्रश्न पत्र तैयार किए जाते थे। इससे पहले शिक्षकों ने सिर्फ प्रवेश प्रक्रिया के दौरान बहुविकल्पीय प्रश्न पत्र तैयार किए हैं, लेकिन इसमें अधिकांश विषय विज्ञान विषय से संबंधित हैं। ऐसे में अब शिक्षकों को पहली बार एक विषय में अलग अलग प्रश्न पत्रों का समायोजन कर एक ही प्रश्न पत्र तैयार करना होगा। छात्रों की बात करें तो बहुविकल्पीय अति लघु लघु और विस्तृत प्रश्न होने के चलते छात्रों को प्रश्न पत्र हल करने में बहुत आ, करने में अधिक दिक्कतें नहीं होती थी। कई बार छात्र तो कुछ दिनों की पढ़ाई करके पास हो जाते थे, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा छात्र व्यक्तिगत फॉर्म भरकर परीक्षा देने वाले होते थे होते हैं, क्योंकि वह परीक्षा के दौरान गैस पेपर से तैयारी करते हैं। इस बार बहुत सारी दिक्कतें आप लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मेरे पास काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कमेंट करते रहते हैं, काफ़ी सारे लोग पूछते रहते हैं। स्टूडेंट कहते हैं कि सर ये वाली जो परीक्षाएं इनको रद्द करवाने का या फिर इन परीक्षाओं को जो बहुविकल्पी परीक्षा करवाई जा रही है इसका विरोध कैसे करें, क्या करें क्या ना करें। तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आप लोगों के पास कोई आइडिया है, क्या आप लोग इन परीक्षाओं को देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं। तो हम अगली वीडियो में डिस्कस करते हैं कि हम लोग किस तरह से अपना कैंपेन चला सकते हैं या फिर इनका विरोध कर सकते हैं। ठीक है, आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए कि आप लोग क्या चाहते हैं, ऐसी परीक्षाएं करवाई जानी चाहिए या फिर नहीं करवाई जानी चाहिए। ठीक है, आप लोगों की राय सबसे ज़्यादा मानी जाएगी, ठीक है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारे चैनल के ऊपर एक गिव अवे भी चल रहा है। अगर आप लोगों ने गिव अवे में अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया है तो जल्दी से पार्टिसिपेट कर लीजिए। उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ऊपर आई बटन में और एंड में एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। वहाँ पर आपको लोगों को जीत आ, मौका मिल रहा है, मीवी की तरफ से आने वाले चार हेडफोन्स के नीचे चार लकी व्यूअर्स को जीतने का मौका मिल रहा है। तो जल्दी से आप लोग सब उसको वीडियो में पार्टिसिपेट कर लीजिए, उस गिव अवे में पार्टिसिपेट कर लीजिए। जल्द, जल्द ही उसका रिजल्ट मैं अनाउंस करने वाला हूँ। कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपका वीडियो के रिगार्डिंग, या फिर आप अपनी पर्सनल राय देना चाहते हैं इस टॉपिक के ऊपर जो आपका बहुविकल्पीय प्रश्न पत्र आने वाला है, इस पर सभी सब्जेक्ट्स का, सॉरी सारे एक सब्जेक्ट का एक प्रश्न पत्र होने वाला है, इसके ऊपर आपकी जो भी राय है आप लोग मुझसे पर्सनली भी दे सकते हैं Instagram और Telegram के ऊपर आकर। तो उसके बाद हम लोग इस चीज़ पर डिस्कस करेंगे। मिलते हैं next video में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।